गुड मॉर्निंग तो आल डिस परवेश खान डिस आई जेडि स्टेडी सर्किल डियर स्टुडेंट्स अब आपका एक नया चैप्टर शुरू होने जा रहा है जिसको मैं जिसका हिंदी एक्स्प्लेशन लेकर मैं फिर हाजिर हूँ करेच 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 यानि साहस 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 इ करते हैं जब हम कोई काम नहीं कर पाते तो फिर हमें करेच से काम लेना पड़ता है हिम्मत से काम लेना पड़ता है तो उसी का एक्स्प्लेशन है इस चैप्टर के अंदर होब यूर रेडी तो लिसन दिस बहुत हैवी फील करने लगो और रफ इस द वे और रास्ता बड़ा दुश्वार हो कठिन हो वैं यू फॉल्टर एंड इस नॉट यॉर डे और क्या हो जब तुम फॉल्टर यानि के लूज स्ट्रेंट हिम्मत हार जाओ और लड़ ख़़ाने लगो किसी काम को करने में और यह समझो कि आज तुमारा दिन नहीं है जैसे समझते हैं अगर कामियाबी successful इंसान होता रहता है तो कहते हैं के बटा आज तेरा दिन है लेकिन जब आदनी कामियाब किसी काम में नहीं हो पाता है तो कहा जाता है कि आज तुमारा it's not your day and your best doesn't measure to what is required और सारी अब आपकी जो सारी कोशिशे हैं best your best ठीक है सारी कोशिशों करने के बाद भी आप यह नहीं अंदाजा नहीं लगा पा रहे हैं कि क्या चीज की जरूरत है कामियाब होने के लिए या जो सामने काम है उसको करने के लिए किस चीज की requirement है when you know in your heart that you are fast growing tired और तुम्हें पता है कि अब दिल से आवाज आने लगी तुम बहुत तेजी से ठके जा रहे हो सामने वाले काम को सामने वाली परिशानी को face नहीं कर पा रहे हो with the odds all against you और सारी जो चीजें हैं वो सब तुमारे खिलाफ होती चली जा रही है there is one thing to do अब क्या बच्चता है करने के लिए सिर्फ एक ही चीज है जो तुमारे काम आ सकती है that is call on your courage वो क्या है कि अब तुम अपने courage को आवाज लगाओ and see thing through और उसके बाद फिर चीजों को देखो courage अपने अंदर पैदा करो साहस हिम्मत से काम लो who battles for victory ventures defeat who battles और जो लड़ाईयां हमने जीत के लिए लड़ी थी ventures by chance अचानक से क्या हो जाता है वो defeat में हार में बजल जाती है misfortune is something we all have to meet और misfortune यानि bad luck बदकिस्मती भी कोई चीज है और यह ऐसी चीज है जिससे हम सब को कभी न कभी मिलना पड़ता है या हमें इससे मिलना पड़ता है यह हमारे जीवन में आता है bad luck good luck भी होता है bad luck भी होता है दोनों ही चीज़े हैं खुशी भी है गम भी है dear students take the loss with the grace you would take in the gain यानि जो आपको नुकसान हुआ है जो रास्ते में प्राबलम और परिशानी आई है किसी काम को करने में तो क्या करना है take the loss with the grace you would take in the gain तो courage के जरीए से जो भी कुछ पाया है उससे उनका मुकाबला करना है when things go against you just सारी चीज़ें आपके खिलाफ हो don't whine or complain तो क्या आपको रोना चिलना वाइन यानि रोना चिलना परिशान होना नहीं चाहिए और complain शिकायत करनी नहीं चाहिए किसी से भी just call on your courage बस तुम्हें तो अपने अंदर का courage अपनी अंदर की हिम्मत को अवास देना चाहिए अपनी अंदर की अंदर के साहस को अवास देना चाहिए and grim if you can and grin if you can और आपको तो grin smile जितना भी आप कर सकते हैं इतना आपको smile करना चाहिए परिशान नहीं होना चाहिए परिशानियों से परिशान नहीं होना चाहिए though you fail to succeed हलागि तुम नाकाम हो गए किसी काम को करने में नाकाम हो गए fail हो गए कामियाब होने में fail हो गए do not fail as a man लेकिन तुम तो इंसान हो ना इंसान होने में fail थोड़ी हो सब्सक्राइब एक इन्सान है एक स्टुडेंट हो गया सगसरर क्लास में तो आप क्या करें वो बैट जाए कि सब्सक्राइब भाए हम थे इंशाल्ला अगये क्या क्या रहे हैं स्टुडेंट या ल sterek Jubilie और तूफान सा कुछ आफतें कुछ परिशानिया ऐसी आती हैं जिसे सब कुछ हिला देती हैं हमें हिला देती हैं यह हम सब के साथ लगा हुआ है विच कम टू अस आल हम सब के साथ ऐसा होता है कि कभी कभी इतनी मुसीवत आती हैं कि ऐसा लगता है कि बिलकुल दिन होते हो जाती हैं तो हमारी सारी चीज़ें उलेट पुलेट हो जाती हैं वैनि दूर्ण यानि हम सब ऐसा लगता है कि बरबाद हो गये तबाह हो गए रूए दो और हमारी जितनी भी उमीदें जितनी भी आशाय हैं हो सब खतम हो गई, फॉल हो गई, गिर गई, but stand to whatever you happen to meet, लेकिन हमें क्या करना है, हमें खड़े रहना है, हमें खड़े रहना है, जम के खड़े रहना है, और ये देखना है कि अब हम क्या होने वाला है, और हम किस से मिलने जा रहे हैं, या आप किस चीज से हमारी मुलकात होने वाली है, we must all drink the bitter as well as the sweet, और ये सारी परेशानियां, ये सारी कड़वाहट को हमें पी जाना है, जिस तरह से हम मीठी चीजों को पी जाते हैं, यहां इस लाइन का मतलब यह है, जिस तरह से हम खुशियां, खुशियों को, यानि के ड्रिंक कर लेते हैं, अच्छाईयों को ड्रिंक करते हैं, इसी तरह से हमें परिशानियों से भी ने घबराना चाहिए, इसको कड़वी दवा समझ के, कड़वा ड्रिंक समझ के पी लेना चाहिए, और यह आपके करेज का टेस्ट है, यह आपका इमतहान है, कि ऐसे हालात में आप क्या करते हो, In the hour, when reverses are coming to you, उन घंटों में, उन लम्हों में, उन दिनों में, जब सारी चीज़ें आपके reverses हैं, आपके against हैं, और आ रही हैं आपके against हो के, ऐसे में तुम क्या करते हो, यह आपके courage का test है, Never changed is the battle by curse or regret, तो क्या कह रहे हैं, कभी भी हमें अपनी लड़ाई का जो रास्ता है, या अपनी लड़ाई को change नहीं करना चाहिए, by curse, यह कहके, कह रहे यह तो curse है, शराप है, या बद्दुआ है किसी की, इसलिए मैं इसका मुकाबला नहीं कर पाऊंगा, और regret, और पश्ता कर अपनी लड़ाई को, अपना जो काम है, उसको नहीं छोड़ना चाहिए, जो आप जिस काम में लगे हुए हैं, किसी भी परिश परिशानी से परिशान होकर, उसकाम को नहीं छोड़ना चाहिए, दो, यू विमपर एंड वाइन, हाँ, हाला कि ऐसा होगा, कि आप विमपर एंड वाइन हो जाओगे, बहुत जादा परिशान हो जाओगे, यानि कि दर्द में चिला होगे, चीख होगे, परिशान होगे, इस तिल दा एंड मस्ट भी मैट, लेकिन इस तिल दा एंड ऐसा पॉसिबल है, अभी आपको परिशानी है, लेकिन एंड में जरूर जो है, आपको कामियाबी मिलेगी, और जो लड़ाई को बहुत ही अच्छी तरह से लड़ते हैं, दो, ही स्ट्रगल सिन वेन, चाहे उनकी स्ट्रगल जो होती है, जद्धोजहद वो बेकार ही चली जाए, शैल है मैनिया विक्टरी टू पे फॉर हिस पें, यानि उनको अपनी तकलीफ की वज़ा से बहुत सारी विक्टरियां मिलती हैं, यानि जो भी वो कुर्बानी देते हैं, उस कुर्बानी का, उस परिशानी क उठाने का, उनको उसके बदले में बहुत सारी जीतें, विज़ें मिलती हैं, तो टेक यॉर रिवर्स इस पार्ट ऑफ दा प्लान, तो जो अपनी नाकामिया हैं, उनको प्लैन करना हैं आपको, उनको अपने प्लैन का पार्ट बनाएं, उनको अपने प्लैन का एक हिस्सा कि यह भी प्रॉब्लम भी आ सकती है ऐसा नहीं कि मुझे कामियाबी ही मिल सकती है विच गॉड हैस डिवाइज फॉर क्रियेटिंग अ मैन और गॉड ने मैन को क्रियेटी इसलिए किया है ताकि जब कोई मुझकिलें आएं तो वो उनका सामना करें डटके उनके सामने खड़ा रहें और गॉड से भी प्रे करता रहें कि वो उसकी मदद करें यह है ओके डियर स्टुडेंट्स अलाफेज सी यू